भारत सरकार के बहुत ही येशस्वी और कर्मठ ग्रह मंत्री और भारत के पहले सहकारिता मंत्री आदर्णिय श्यामित भाईशा जी, मेरे साथ ही चंद्रशेकर बावन कुले जी, लोकमत परिवार के प्रमुक विजय बाबु दरडा जी, राजेंद्र दरडा जी, देवेंद्र दरडा जी, रिशी दरडा जी, करण दरडा जी, लोकमत के समुह संपादक श्री विजय बाविसकर जी, यहाँ पर उपस्थेत सभी महानुबाव, हमारे सांसद, विधायक और उपस्थेत सभी बहन और भाईयो, आज बाबु जी की जन्म शती और लोकमत के नापपूर संसकरण की स्वर्ण जैन्ती, इस अउसर पर हमारे भारत के आदरणिय ग्रह मंत्री जी लोकमत के इस कारेकरम में पधारे है, मैं सबसे पहले बाबु जी को आदरांजली अरपित करता हूँ, बाबु जी का जो व्यक्ति मत्वथा नापपूर और विधर्ब उसे भली भाती परीचित है, हमेशा मुस्कुराते हुए और बहुत सनेह के साथ, सभी लोगों के साथ मिलजूल कर रहने वाला ये नेतरुत्व था, भारत की स्वतंत्रता संग्राम में उनकी सहबागिता थी, और उसी के कारण स्वतंत्रता के बाद जिन लोगों ने स्वतंत्रता संग्राम में सहबागिता ली थी, उनकी एक ऐसी पीड़ी हमने देखी कि जिनके मन में अपने राज्य को अपने राश्ट्र को सवारने की और उसको आगे ले जाने की एक मंच्छा थी और उसी कड़ी में बाबुजी थे एक व्यक्ति के रूप में एक नेता के रूप में उनका कारिय कभी भुलाया नहीं जा सकता और 17 साल महाराश्ट के मंत्री के रूप में कई जिम्मेदारिया उनने सम्हाली महाराश्ट के उद्योग विकास में महाराश्ट के कुरुशी और शिक्षा विकास में फलोत पदन विकास में हर चीज में उनकी अपनी एक भूमी का रही और कर्मट्टा के साथ हमेशा बाबुजी ने अपने कार्य का निर्वाह किया बसंत्राव नाईक जी के साथ बहुत करीबी संबन उनके थे लेकिन बाद में किनी कारणों से जब अलग हुना पड़ा तब भी बहुत शालिनता के साथ उन्होंने एक अगरलेक लिखा जिसमें रुणानू बंदाचा तुटल्या गाठी अश्या प्रकाज से शब्द वापुरून आणे त्या अगरलेका मदे ही वसंत्राओ नाईकांची त्यानी स्तूती केली आणे त्या सोबत विचारानी वेगल जहलो होत पड़ मनानी नाई अश्या प्रकारचा भाव सांगितला आच्चा राजकारणा मदे ही या करता महत्वाचे कि आज अनेक विळा पक्षा मदे पक्षा बाहेर लोक एकमेकां से शत्रू असले सारके वक्ताद परंतु मलासवाट्टकी राजकारणात अपड़ वैचारिक विरोध कस्तो विचारांचा विरोध अस्तो वेक्तिसा विरोध नस्तो आणे मडून हीस परंपरा बाभुजिन नी सातत्याने पाली आणि यातुनाच केवल पक्षात नाई तर पक्षाचा पली कडे समाजाचा सर्वस्तरातल्या लोकान मदे तेंची एक लोक प्रियाता होती जात धर्म हाँ भेत तेनी कदी मानला नै तेमलेच लोकमत्च ही बिजारोपन जाले नंतर लोकमत चीजिके वाड है ही होत अस्तानना समाजाचल्या सर्व प्रकार्चा लोकानना सोबद ग्योन ही वाड जालेली आपलेला पहला मित्यानी मुणूनाच लोकमत्था किवल राज्यातला एक सर्वात मोठा वृत्तपत्र मुणूनूद मोठा नाई है तर समाजाचल्या सर्व प्रकार्चा लोकानना अपला वाटनारा पेपर ही लोकमत्ची खर्यार्थाना खासियत है आणि विले सोबत जाकाई सुधारना केला पाईजे त्या सातत्याने लोकमत ने केला अने कवला अहेड उफ टाइम्स असा अपन मंटो तश्या प्रकारे लोकमत अपलेला पहाता आला आणि आस तर जेला मिडियाचा बाचे 360 डिगरी बन्टाथ अशा प्रकारचा अप्रोच लोकमत्चा है हाँ प्रिंट मिडिया आता है हाँ डिजिटल मिडिया आता है हाँ इलेक्ट्रोनिक मिडिया आता है सग्लया प्रकार चा माध्धिमातन लोकमत वाचेकान परेंत पोस्तो है आणि सर्व प्रकार चा वाचेकान आणि प्रिक्षेकान जे हवा है ते देनासा परेंतन तर आहेच पन जे मिलाल पाईजी तेही तेनचा परेंत पोस्तोनासा परेंतन हा साथ त्याने लोकमतनी केला है खर मांजे बाबुजिन्च वेक्तिमत्व कसो होत तर या संदरभात माक्चा कालामदेक गोश्ट मला समझली कि जेश्ट समाच सेविका सिमाते साखरे या मधुमालती नावान लोकमतमदेक सदर चालवायचा अले जावई श्रीमती मेनका गांधी या इंदराजिन्चा गुरून बाहर पड़ल्या त्यावड़ी सिमाते साखरेननी लोकमतमदेक लेक लीला अले तेचा मदे सुनेला बाहर काड़नारी खाष्ट सासू अस तेननी लीला तो फोटो देखेल चापला अथा जवारलाल जी हे कॉंग्रेस से जेश्ट नेते इतक्या मुठ्या पदावर असलेले इंदराजी कॉंग्रेस चा सर्वे सर्वा अणे अश्या परिस्तिती मदे माखनलाल फोटेदार जिन्चा तन्ना पोन आला करण शेवटी कॉणितरी पाठोत अस त्यामे लगेस तेचे फैक्स त्याकालात गेले ती इंदराजीन समोर गेला आणे माखनदाल फोटेदाराननी बाबुजिन्ना बोलोन गेतला आणे इंदराजीन कले गेले इंदराजीननी समोर तो फैक्स पड़िला होता ती न्यूस्ते आडिकाणी होती आणे इंदराजीननी तेनना ते दाखोवल त्यार बाबुजिन्नी सांगितला कि एक वृत्तपत्र में चालो तो आणे वृत्तपत्राचा संपादक मणून कि माजे जवाब दरी है कि जे काई घडत ते लोकान परेंत गेला पाई जे आणि माजे उरुत्तपत्रामदे जे लिहतात तेनना तेसो स्वातंत्र में दिला है कदा जे तेनने आशी भाषा नस्ती वापर लेतर बर जालास्ता परण शेवटी तेनना कुठली भाषा वापराई ची है तेनना काई लहायचा है तेनना काई लोकान परेंत पोचवायचा है सर्व सातंत्र में दिलेला है आपने एक दे अचे बातमी अपले वक्थीमात्वास मोठे पण कमी होत नए इनदीराजीन निदेखील ते मोठे मना नी मानने केल परदाल्यान अंतर बाबुजी ना सिमाताई साकरे बेटले आने त्या मनाले कि बाबुजी माजा मुले तुम्हाला फार त्रास जाला त्यास बाबुजी असा मनाले कि माजा वुरुत्त पत्रा करता ने वुरुत्त पत्राचा स्वातंत्रया करता कितीत राज़दालातरी तो मी सहन कराला तयार है, पड़ त्या संद्र बाद मी कुठली ही तडजोड, ही मातर निश्चित पने करनार नाई। कि अमित भाई, एक अस नेत्रूत है कि जन्नी या देशाला करमटता काय असते, दुरुडता काय असते, देशभक्ती काय असते, या सगया गुष्टी दाखों दिल्या, आणि जा दुरुडते न एक एक निरने तेननी केला, आज आपलेला ये पहाता येता है, काश्मीर बद अपन बखतो है, देशा मधे जा प्रकारे आज आतंकवादी कारवाय असते, नक्षलवादी कारवाय असते, ये चवरेक जरब बसलेला है, तो आपन पहातो है, आणि माननिय पंतप्रदार मोधी जिन चा नित्रूतवा मधे, नव भाराताची जीन दिर्मिती होती है, त्य दिखिल अतीशे सयुक्तिक अशा प्रकारचा आए, खरतराज लोकमत मदे तिसरी पीडी या ठीकाने आता तयार जालेली आए, करणाय रिशिय देवेंद्र बबबु आए जगले, या ता अतीशे समर्थ पड़े, लोकमत जो है तो सांभात आया, ये चा आरते विजय बब दिखिल लोकमत मदे चाहे, आले मला सोटता की, ही जी कई एक लोकमत ची परंपरा है, ये परंपरा जी बाबु जिन नी सुरू के लिए, ये परंपरा अशिस आपन उढ़े न्यावी, आज जा लोकांचा सतकार याडिकानी जाला, खर्या अर्थान पत्रकारी तेचा क्षे करतो कि इश्वरानी तन्ना दिर्गा आयूश द्याव, उप्तम आरोग्य द्याव, आणि या अत्ती इशे चांगलिया कारेक्रमा मदे कि जमा लोकमत चे याडिकानी सुरूरन जैनती, आणि बाबु जिन ची जन्मशताब्दी आपन साजरी करतो है, तर त्यानी मित्तनी कारेक्रमा मदे मला देखेल निमंत्रित केल, त्या बद्दल आपले मना पासना अभार मानतो, आणि माज़र बोल्लो संपोतो, जैहिन!